एक किसान भाई ने ये पूछा कि हमें सिजेंटा का साहो या हिमसोना में कौन सी वैरायटी लगानी चाहिए। तो आज की इस वीडियो में हम इन दोनों वैरायटियों को कंपेयर करेंगे और देखेंगे कि कौन सी वैरायटी हमारे क्षेत्र के लिए बेहतर रहेगी। देखिए, आज हम यहाँ पर जो कंपेयर करने जा रहे हैं, इसमें हम इन दोनों ही वैरायटियों के आकार, फल का वजन, उत्पादन, पहली तुड़ाई और जो बीज का मूल्य है और इसे किन स्टेट में और किस समय लगा सकते हैं, ये सारी चीज़ें देखेंगे इस वीडियो में। नमस्कार, मैं हूं Dev Maurya और आप लोग देख रहे हैं Smart Kisan यूट्यूब चैनल। अगर अभी तक आप लोग Smart Kisan यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल का आइकन दबा दीजिए, जिससे आप लोगों को खेती बाड़ी से संबंधित सही, सटीक और व्यवहारिक जानकारी समय समय पर मिलती रहे। किसान भाइयों, यहाँ पर जो चीज़ें हम आप लोगों को बताने जा रहे हैं, इसको एक चार्ट के माध्यम से बताते हैं। यहाँ आप लोग देख रहे हैं, एक तरफ है हमारी सिजेंटा की साहो, वहीं पर है सिजेंटा की हिमसोना। इन दोनों वैरायटियों का हम यहाँ पर कंपेयर कर रहे हैं। अगर हम बात करें आकार की, तो जो साहो वैरायटी आती है, इसका जो आकार होता है यह गोल होता है और वहीं पर जो है हिमसोना जो है यह चपटा गोल होती है। अगर हम बात करें साहो के फल के वजन की, तो इसका जो वजन होता है यह 80 से लेकर के 100 ग्राम होता है। वहीं पर जो हिमसोना का वजन होता है यह 90 से लेकर के 100 ग्राम प्रतिफल होता है। साहो का जो उत्पादन आप लोगों को प्रति एकड़ मिलता है यह 250 क्विंटल से लेकर के 400 क्विंटल तक देखने को मिलता है और वहीं पर जो हिमसोना का उत्पादन है यह आप लोगों को 250 से लेकर के 300 क्विंटल तक का उत्पादन देखने को मिलता है। अगर हम देखें यहाँ पर तो जो उत्पादन है हमें साहो का यहाँ पर ज़्यादा मिल रहा है। अब बात करते हैं कि पहली तुड़ाई, अगर आप दोनों वैरायटी लगा रहे हैं तो इनकी जो पहली तुड़ाई होती है यह आप लोगों को लगभग कब तक मिल जाती है। तो जो साहो की तुड़ाई होती है यह 55 से 60 दिन में स्टार्ट हो जाती है और वहीं पर जो हिमसोना है यह पैंसठ से लेकर के 75 दिन लेता है पहली तुड़ाई स्टार्ट करने के लिए। अब हम बात कर लेते हैं इसके बीज का जो मूल्य है कितना है। देखिए, जो साहो वैरायटी आती है यह आप लोगों को नौ सौ चालीस रुपये में तीन हज़ार पचास सीड मिलती है, यह एक अनुमानित मूल्य है। और वहीं पर जो हिमसोना आता है यह सात सौ अट्ठानवे रुपये, लगभग आठ सौ रुपये में आप लोगों को तीन हज़ार पाँच सौ सीड देखने को मिल जाता है। अब हम बात कर लेते हैं कि ये जो वैरायटियां हैं इन्हें किन किन राज्यों में आप लोगों को लगाना चाहिए। देखिए, यह जो वैरायटियां हैं इनको आप खरीफ, रबी और जायद मौसम में, मतलब अगर कहें तो गर्मी, बरसात और ठंड के मौसम में आप लोग लगा सकते हैं। और इस समय लगाने वाले जो स्टेट हैं यह है महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात, तमिलनाडु, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड, आसाम, हिमाचल प्रदेश, नॉर्थ ईस्ट और उत्तराखंड। इन स्टेट में आप लोग दोनों ही वैरायटियों को रबी, खरीफ और जायद के मौसम में लगा सकते हैं। अगर देखें तो लगभग पूरे भारत में आप तीनों मौसमों में इन वैरायटियों को लगा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर एक ख़ास बात यह है कि यह जो वैरायटियाँ हैं यह सूटेबल किस राज्य के लिए ज़्यादा हैं। देखिए, हम यहाँ पर जो भी आपको डाटा दे रहे हैं, यह जो भी कंपनी का ऑफिशियल डाटा है वही दे रहे हैं हम, जो कंपनी सजेस्ट करती है। वैसे लगाने तो आप इन स्टेटों में लगा सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर सूटेबल आपको पड़ेगा इन राज्यों में: महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल और राजस्थान में। अगर इन राज्यों में आप लोग लगाते हैं तो जो इसका उत्पादन है आप लोगों को बढ़ा हुआ देखने को मिलेगा और इसके साथ ही साथ इसमें जो रोगों की संख्या रहेगी अन्य राज्यों की अपेक्षा थोड़ा सा आप लोगों को कम देखने को मिलती है, क्योंकि जो वैरायटी जिस मौसम के लिए बेस्ट होती है, जिस क्षेत्र के लिए बेस्ट होती है, वहाँ पर जो उसका उत्पादन होता है ये अच्छा होता है और इसके साथ साथ उसमें रोग वगैरह काफ़ी कम देखने को मिलते हैं, तो जिसकी वजह से जो आपकी लागत है यह थोड़ा कम आती है। तो आप लोग देख चुके हैं कि ये जो वैरायटियाँ हैं कहाँ पर लगाई जा सकती हैं और इनका रेट क्या है, पहली तुड़ाई कब होती है और उत्पादन जो है कितना है, फल का वजन कितना है और आकार, ये सारी चीज़ें हम देख चुके हैं। अब हम एक इसका सारांश निकाल लेते हैं कि हमें अगर लगाना है तो किन वैरायटियों पे जाना चाहिए। जैसा कि हम राज्य बता दिए हैं, अगर आप किसी भी राज्य से हैं तो उस हिसाब से देख सकते हैं कि यहाँ आपके लिए सूटेबल है कि नहीं है। अगर हम बात करें तो जो हमारी साहो वैरायटी आती है, इसका जो उत्पादन देखने को मिलता है यह 250 क्विंटल से लेकर के 400 क्विंटल तक का उत्पादन देखने को मिलता है। और वहीं पर जो हिमसोना है, इसका जो उत्पादन मिलता है यह 250 लेकर के 300 क्विंटल प्रति एकड़ उत्पादन है। तो अगर हम देखें तो यहाँ पर लगभग जो उत्पादन में कमी आ रही है हिमसोना में, यह 100 क्विंटल प्रति एकड़ की आ रही है, तो अधिकतम का है ये। तो यहाँ पर अगर देखें तो साहो बेस्ट रहेगा। और वहीं पर जो पहली तुड़ाई होती है साहो की 55 से लेकर के 60 दिन में स्टार्ट हो जाती है और वहीं पर जो हिमसोना का उत्पादन स्टार्ट होता है यह पैंसठ से लेकर के 70 दिन लग जाता है। तो अगर आप लोग हिमसोना लगाते हैं तो जल्दी से इसकी तोड़ाई शुरू हो जाएगी और आपको ज़्यादा उत्पादन मिलेगा। वहीं पर जो हिमसोना है यह पैंसठ से लेकर के पचहत्तर दिन में शुरू होता है, मतलब आपकी तोड़ाई लेट भी शुरू होती है और उत्पादन भी कम मिलता है। तो अगर आप लोग लगाने जा रहे हैं तो आप साहो लगा सकते हैं जो ऑफिशियल डाटा है इसके हिसाब से। बाकी अगर आप लोग दोनों वैरायटियाँ ज़मीनी धरातल पे काम कर चुके हैं तो उस हिसाब से अपने हिसाब से निर्णय ले सकते हैं। बाकी जो भी डाटा रहा है वह हम रियल आप लोगों के सामने रख दिए हैं। तो ये वीडियो कैसी रही और आप लोग किन वैरायटियों पे चाहते हैं कि आप लोगों को कंपेयर करके बताया जाए कौन सी वैरायटी आप लोगों के लिए बेस्ट हो सकती है। इस वीडियो को हम सब यहीं पर समाप्त करते हैं। मिलते हैं आप लोगों से एक नए वीडियो में, तब तक के लिए चलते हैं। जय जवान, जय किसान, जय विज्ञान।